वीडियो देखने वालों को नमस्कार। आज हम बात करेंगे Iraq के बारे में। तो Iraq एक ऐसा देश है जो कि जब से बना है तब से ही जो है अशांत रहा है। लड़ाई झगड़े जो है यहाँ चलते ही रहते हैं। ये क्यों चलते रहते हैं उसके पीछे का कारण हम जानेंगे। तो Iraq जो है ऐसा देश है जिसके पास जो है बहुत बड़े तेल और गैस के भंडार हैं। दुनिया के पांचवें सबसे बड़े तेल और गैस भंडार जो है Iraq के पास हैं। और इसकी तुलना अगर हम बाकी अरब देशों से करें तो आप देखेंगे कि Iraq जो है कंपैरेटिवली काफ़ी गरीब है। तो Iraq की जो प्रति व्यक्ति जीडीपी है वो है 400 डॉलर की। इसी के पड़ोसी देशों की बात करें तो Kuwait की है बत्तीस हज़ार डॉलर, सऊदी अरब की भी है बत्तीस हज़ार डॉलर, बहरीन की जो है वो तेईस हज़ार डॉलर है, कतर की पचास हज़ार डॉलर है, यूएई की पैंतालीस हज़ार डॉलर है। तो आप देखिए कि इसके बाकी पड़ोसी देश जो हैं वो बड़े पैसे वाले हैं, बड़े समृद्ध हैं, और Iraq जो है तुलनात्मक रूप से बहुत पीछे है, इनका जो है आधा भी नहीं है, और जबकि उसके पास भी जो है काफ़ी तेल और गैस के भंडार हैं, और ये बाकी उसके पड़ोसी हैं वो भी तेल और गैस से ही अमीर हैं। तो इतनी ख़राब जो है इनकम जो है पर कैपिटा जीडीपी क्यों है, उसका भी कारण हम समझेंगे। तो पिछले 50 साल में से Iraq जो है हार्डली 10 साल जो है शांत रहा होगा। इसके अलावा वहाँ पे लड़ाई झगड़े चलते रहते हैं और अभी भी चल रहे हैं। तो आप अगर मेरे वीडियो रेगुलरली देखते रहे हैं तो आप geography का महत्व तो समझते ही होंगे। तो यहाँ पर भी प्रॉब्लम जो है वो geography की ही है। कैसे है उसको समझते हैं। तो Iran, Iraq का ज़रा नक्शा देखिए, इसका मैप देखिए। तो ये इसका जो मैप है इसमें दो नदियां बड़ी खास हैं, एक है टिग्रिस और दूसरी है यूफ्रेट्स। ये नदियां जो हैं ये लाइफ लाइन है Iraq की, और इन्हीं नदियों के बीच का जो एरिया है जो आप देख रहे हैं वही एरिया असल में जो है फर्टाइल एरिया है, जहाँ पे जो है खेती बाड़ी जो है की जा सकती है। ये वाला जो आप एरिया देख रहे हैं ये वाला, इधर जो है सीरियन डेजर्ट आ जाता है और इधर जो है अरेबियन डेजर्ट आ जाता है। तो बाकी की जगह जो है वो इंसानों के रहने लायक नहीं है, खेती करने लायक नहीं है, जो भी है इन दोनों नदियों के बीच में ही है। तो ये जो नदियां हैं ये लाइफ लाइन हो जाती हैं Iraq के लिए। अब एक बात तो आप ये समझ गए हैं कि यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि दो नदियों पे डिपेंड करते हैं। दूसरी प्रॉब्लम क्या है कि साइड में डेजर्ट है, कोई नेचुरल बैरियर नहीं है, जैसे कि पहाड़ हो, बड़े-बड़े पहाड़ हो या समुद्र हो। तो ऐसे नेचुरल बैरियर क्या करते हैं, वो पड़ोस के हमले से रोकते हैं। तो ऐसे नेचुरल बैरियर भी Iraq में नहीं है।
अब Iraq जब बना तो कैसे बना उसको भी थोड़ा शॉर्ट में समझें तो ऑटोमन एम्पायर हुआ करता था। इस एम्पायर को अंग्रेज़ों ने हराया और इसके बाद जो है अंग्रेज़ खुद हार गए दूसरे वर्ल्ड वार के समय, तो उन्होंने जो है कई सारे देशों को आज़ाद कर दिया, छोड़ दिया। लेकिन जब वो छोड़े तो उन्होंने उनका नक्शा बिगाड़ दिया और ये काम जानबूझ के किया। ये इसलिए किया ताकि ये देश जो हैं आपस में लड़ते रहें, अपने संसाधनों का बर्बादी करें लड़ाई में और जो है तरक्की ना कर पाएँ या तरक्की करें तो धीरे करें, कम करें। तो जैसे भारत और पाकिस्तान का नक्शा बिगाड़ा, भारत और चीन का नक्शा बिगाड़ा, भूटान का बिगाड़ा, तो ये सारे मैप जो है इन्होंने बिगाड़े, वो इंटेंशनली बिगाड़े ताकि ये देश जो है लड़ते रहें आपस में। तो यहाँ पे भी अंग्रेज़ों ने जो है Iraq की बॉर्डर ऐसी बनाई कि ये भी लड़े। तो इन्होंने जो है क्या किया, Iraq और Kuwait का पार्टीशन इस प्रकार किया कि Iraq के पास जो कोस्टल बॉर्डर है वो ना के बराबर रहे। तो कोस्टल वाला एरिया जो था Iraq का वो उन्होंने हटा के दे दिया Kuwait को। तो Kuwait को देखिए बड़ा छोटा सा देश है, लेकिन इसके पास कोस्टल बॉर्डर बहुत बड़ी है। लेकिन अगर आप Iraq को देखें तो इसकी कोस्टल बॉर्डर को देखिए कितनी छोटी है। तो ये रफली तिरपन किलोमीटर की कोस्टल बॉर्डर है, बहुत ही छोटी है। और इतनी छोटी तो है ही, साथ में ये जो है डीप वाटर वाली नहीं है। डीप वाटर वाली नहीं है मतलब यहाँ कोई बड़े पोर्ट जो है वो नहीं बनाए जा सकते। तो ये बड़ी समस्या जो है इन्होंने कर दी कि geography की तो प्रॉब्लम थी ही, साथ में अंग्रेज़ों ने, ब्रिटिशर्स ने इनका मैप भी बिगाड़ दिया। और मैप बिगाड़ने के कारण क्या हुआ कि इनकी नेवी स्ट्रांग नहीं हो सकती और इनका जो एक्सपोर्ट का बिजनेस है वो थोड़ा सा लिमिटेड रहेगा। और दूसरा, इनका नेवल ब्लॉकेड कभी भी किया जा सकता है। अब इतना सा एरिया है, इतने से एरिया को आपने ब्लॉक कर दिया तो इनका पूरा जो बिजनेस है बाकी दुनिया से वो ख़त्म हो जाता है। तो मैप को जो है ये जानबूझ के इस प्रकार का बिगाड़ के गए और ऐसा इन्होंने दुनिया में बहुत सारे देशों के साथ किया। North Korea, South Korea, India, Pakistan, India, China, Israel और पैलेस्टीन, ये सब इंटेंशनली करके गए हैं। अब जो हमने देखा कि बहुत छोटी सी इनकी कोस्टल बॉर्डर है और ज़्यादा डीप वाटर वाली नहीं है, तो इनके पास जो है ले दे के एक ही बड़ा पोर्ट है जिसको बोलते हैं उम कासर पोर्ट। ये जो है आप मैप में देख रहे हैं। तो ये काफ़ी छोटा पोर्ट है, लेकिन प्रॉब्लम यही है कि ये बहुत ही नैरो है। तो देखिए चौड़ाई जो है इसकी बहुत कम है और यहीं से जो है छोटे से एरिया से ही जो है इनका पूरा इंपोर्ट एक्सपोर्ट तेल गैस का जो भी है वो यहाँ से होता है।
अब एक प्रॉब्लम तो हमने देखी कि यहाँ पर जो है इन्होंने Kuwait का पार्टीशन इस प्रकार के करके इनका एक चौक पॉइंट यहाँ पे बना दिया। एक प्रॉब्लम तो ये है, पर प्रॉब्लम यहाँ भी ख़त्म नहीं होती, प्रॉब्लम यहाँ पे भी आ जाती है, स्ट्रेट ऑफ हरमूज। तो Iran के पास जो है ये जो स्ट्रेट है बहुत छोटा सा है, ये मैप में बड़ा दिख रहा है लेकिन असल में बड़ा छोटा सा है, 20-30 किलोमीटर की चौड़ाई वाला। ये इतना एरिया है जिस पे Iran का कंट्रोल होता है और यहाँ से भी जो है चोक किया जा सकता है, तो यहाँ से भी जो है ब्लॉकेट किया जा सकता है। तो दो पॉइंट ऐसे हो गए हैं जहाँ से ब्लॉक करके क्या किया जा सकता है, Iraq की पूरी इकोनॉमी को तबाह किया जा सकता है, उसका पूरा तेल गैस का इंपोर्ट जो है यहाँ से तबाह किया जा सकता है। ये दो पॉइंट जो है ब्लॉक कर दिए गए तो, तो ये एक और समस्या है। अगली समस्या की बात करें कि तेल गैस के भंडार तो इसके पास बहुत सारे हैं, पांचवा सबसे बड़ा विश्व में जो है तेल गैस का भंडार है, लेकिन ये जो भंडार हैं वो बड़े ही स्पेशली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, बहुत जगह फैले हुए हैं और वहाँ पे जो आबादी है वो आबादी जो है अलग-अलग लोगों की है, अलग-अलग समुदायों की है और ऐसे समुदायों की है जो कि आपस में लड़ते रहते हैं, जैसे शिया हो, सुन्नी हो, कुर्द हो, इनकी जो है लड़ाई जो है हमेशा चलती रहती है, ये सब हम जानते हैं। तो जो ब्लैक डॉट आप देख रहे हैं ये वो एरिया है जहाँ पर तेल गैस के भंडार हैं और साथ में जो हरा एरिया है वो शिया बहुल इलाका है, जो पीला एरिया है वो सुन्नी बहुल इलाका है और बाकी जो आप रेड में देख रहे हैं वो कुर्द का है। तो ये क्या हो रहा है कि तेल गैस के भंडार भी अलग-अलग समुदायों के कब्जे में आ जाते हैं, अलग-अलग लोग जो हैं वहाँ पे आ जाते हैं और इनका आपस में लड़ने का रिकॉर्ड रहा है। तो तेल गैस है तो बहुत, लेकिन स्मूथली उसको निकाला नहीं जा सकता और डिस्ट्रीब्यूट करना भी आसान नहीं है, क्योंकि आप समझ गए हैं कि अलग-अलग समुदायों को मैनेज करना होता है। तो अब अगर हम कुछ ऑयल गैस इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें Iraq के, तो एक इनकी पाइपलाइन जो है डली हुई है जो कि इधर जाती है जहाँ पे यूरोप में थोड़ा सा कुछ बेचा जा सकता है बाहर। ये जो आप देख रहे हैं ये पाइपलाइन है, ऑयल और गैस यहाँ से ट्रांसफ़र किया जा सकता है। लेकिन जैसा पिछले मैप में आपने देखा कि ये जो पाइपलाइन है ये कहाँ से पास हो रही है, ये ऐसे इलाकों से पास हो रही है जहाँ पे कुछ जगह शियाओं का दबदबा है, कुछ जगह सुन्नियों का दबदबा है, कुछ जगह कुर्द का दबदबा है। यानी इस पाइपलाइन का ऑप्टिमल यूज़ जो है वो नहीं हो पाता। अगली समस्या यह है कि इनके पास तीन बड़े हाईवेज हैं जो दूसरे देशों की तरफ जाते हैं, ये, ये और ये। इसके अलावा और नहीं है। ये बगदाद का जिनका जो कैपिटल है वहाँ से इनका बड़ा बिजनेस जो है किया जा सकता है। अब ये भी दूसरे देशों के साथ हैं, ये इनसे भी आपकी कुछ तनातनी हो जाए, ये बंद किया तो आपका जो है क्या हो जाता है, रोड वाला बिजनेस भी ख़राब हो जाता है और सी वाला तो खतरे में है ही, उसकी हम जो है बात अभी कर चुके हैं। तो ये एक और समस्या है।
फिर अगर हम इन पूरी समस्याओं को समराइज करें तो क्या-क्या प्रॉब्लम है Iraq के साथ। एक तो कोई नेचुरल बैरियर नहीं सुरक्षा देने के लिए, ना बड़े पहाड़ ना कोई समुंदर, तो कोई नेचुरल बैरियर नहीं है, तो अड़ोसी पड़ोसी जो है हमला बड़ी इजीली कर सकते हैं। अगली समस्या कि कोस्ट लाइन बड़ी छोटी है। अंग्रेजों ने ऐसा पार्टीशन कर दिया कि इनकी कोस्ट लाइन जो है बहुत छोटी है, ना के बराबर है, कि आप इसको कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट लैंड लॉक्ड स्टेट है। और कोस्ट लाइन ऐसी है कि जिसको आसानी से ब्लॉक भी किया जा सकता है, और इनके पास खुद की बड़ी कोई नेवल पावर है, है भी नहीं। अब इतना छोटा सा तो कोस्ट लाइन है तो नेवल पावर बनाएंगे कैसे। अगली प्रॉब्लम कि अनडाइवर्सिफाइड इकोनॉमी है, ऑयल गैस पर ही पूरी तरह डिपेंड रहते हैं। क्यों डिपेंड रहते हैं? क्योंकि बाकी एरिया डेजर्ट है, तो ये बड़ी प्रॉब्लम। फिर डेमोग्राफी की भी प्रॉब्लम है कि शिया सुन्नी का क्या क्लैश जो है चलता रहता है, और कुछ तेल गैस के इलाके उनके में हैं, कुछ इधर हैं, तो वो समस्या। इतनी समस्या तो है ही। अब इसके साथ जो है एक और भयंकर समस्या है, वो है पानी की। तो पानी की बहुत बड़ी कमी अरब देशों में रहती ही है, हम जानते हैं, क्योंकि रेगिस्तान इलाका ज़्यादा है, तो पानी की कमी है, डेजर्ट ज़्यादा है, और इनका पूरी तरह से निर्भरता है टिग्रिस और यूफ्रेट नदियों पर। अब इन नदियों में खास बात यह है कि हर नदी में पानी पहुंचाती हैं सहायक नदियां, और इन दो बड़ी नदियों की जो सहायक नदियां हैं वो हैं तुर्की में, सीरिया में और Iran में। तो 90% पानी जो का जो एडिशन होता है इन नदियों में जो कि Iraq में पहुंचता है वो तुर्की, सीरिया, Iran से होता है। अब ये चाहें तो बड़े-बड़े डैम बना के जो है इस पानी को का फ्लो जो है काफ़ी कम कर सकते हैं, बंद भी कर सकते हैं, और थोड़ा अगर कम भी कर दिया तो उससे भी जो है चीज़ें बेकार हो जाती, क्योंकि नदी का अगर एक प्रॉपर फ्लो ना हो तो वो पॉल्यूटेड हो जाती है। तो अगर फ्लो प्रॉपर है तो नदी अपनी सफाई खुद कर लेती है, लेकिन जहाँ पानी का फ्लो कम हुआ तो पॉल्यूटेड जो है वो ज़्यादा हो जाती है। और साथ में एक मोसूल डैम है इस नदी पर Iraq का बनाया हुआ, बहुत बड़ा डैम है, और ये डैम अगर टूटा तो इनकी कई सारे बड़े शहर जो है वो नष्ट हो सकते हैं। और ये डैम जो है पुअरली कंस्ट्रक्टेड है, तो रेगुलर इसकी मेंटेनेंस की ज़रूरत होती है। तो आपके पड़ोस में दुश्मन है और वो अगर इधर कोई मिसाइल मार दें तो आप जो है आपके कई बड़े शहर जो है वो निपट सकते हैं। तो इतनी सारी समस्याएं जो है इस देश के साथ हैं। अब बात करते हैं कि लड़ाइयाँ क्यों होती हैं इसकी इतनी ज़्यादा, उसका भी कारण आप समझ लीजिए। तुर्की ने 14 डैम बना लिए हैं यूफ्रेट नदी पे, आठ बनाए हैं टिग्रिस पे। तो जो यूफ्रेट और टिग्रिस का जो एरिया है, बेसिन जिसको बोलते हैं, वहाँ पे ये डैम बना रहे हैं। तो किस पे बुरा असर पड़ना है? Iraq पे पड़ना है। अब इतने डैम इनने बना लिए हैं कि इससे जो है लगभग एक महीने का जो पानी का फ्लो है वो कम हो चुका है। साथ में सीरिया भी जो है यहाँ पे डैम बना रहा था, पर अभी वहाँ पे भी लड़ाई झगड़े चल रहे हैं तो नहीं बना रहे हैं। और Iraq का जो मोसूल डैम है, जहाँ से तीस चालीस परसेंट बिजली जो है वो बनाई जाती है, ये डैम जो है रिस्क में वैसे ही रहता है। Iran ने भी जो है यहाँ पे कोशिश की है कि वो भी एक आध डैम बनाएगा, तो जो नदी जो है उसके यहाँ से आती है और यहाँ पे पानी छोड़ती है वो भी उसको रोक सकता है। तो इतनी सारी समस्याएं जब आपके देश में हों और ऊपर से समस्याएं पानी वाली जो बड़ी विकराल हैं, क्योंकि पानी नहीं तो आपका ज़िंदगी ही नहीं, छोटा मोटा जो एग्रीकल्चर होता है वो भी आपका ख़त्म हो जाएगा, कोस्ट लाइन वैसे ही आपकी जरा सी है। तो ऐसे समय में जो है सर्वाइवल के लिए कोई और विकल्प बचता ही नहीं है लड़ाई करने के अलावा। तो अपनी geography ठीक करने के लिए लड़ाई करना ज़रूरी हो जाता है, इसके अलावा कोई उपाय नहीं बचता। यही कारण है कि क्यों जो है Iraq ने Kuwait पर कब्जा करने की कोशिश की, Iran पे करने की कोशिश की, सीरिया से क्यों लड़ाई चलती है, यही कारण है, क्योंकि मजबूरी है, सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है। अब ऐसी डिटेल वाली बातें जो है वो मीडिया में नहीं आती, मीडिया में बस जो है कुछ फालतू की बातें जो है लोगों को डाइवर्ट करने वाली ज़्यादा आती, पर मेजर कॉज पर जो है बात नहीं की जाती है। तो प्रॉब्लम आप समझ गए हैं कि geography बड़ी ख़राब है, पानी का बड़ा शॉर्टेज है, और इस सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक ही है कि आप अपनी geography ठीक करें। geography ठीक करने का मतलब पड़ोस पे जो है आप कब्जे करें, वही एक मात्र सॉल्यूशन हो जाता है। अब ये सारी चीज़ें जो है इसीलिए की गई थी कि इन्होंने जो है Kuwait पर कब्जा किया, Iran पर हमला किया, ये सारी चीज़ें इन्होंने करने की कोशिश की। अब जब से इनको अमेरिका ने मारा है तब से Iraq की स्थिति और ज़्यादा ख़राब हो गई है। ख़राब इसलिए हो गई है क्योंकि इंटरनल सिविल वॉर वाली सिचुएशन चल रही है। तो इनके जाते ही ISIS इस्लामिक स्टेट जो है वो उभर के आ गया और वो आना ही था। तो ये क्या है, ये एक शिया है और इस्लामिक स्टेट जो है वो सुन्नियों का है। तो शिया सुन्नी वाली लड़ाई चलती रहती है। तो जहाँ एक स्ट्रॉन्ग लीडर आपका गया, दूसरे जो है सर उठा लेते हैं। तो स्ट्रॉन्ग लीडर के जाते ही क्या होता है, अमेरिका ने ज़बरदस्ती वो डेमोक्रेटिक सिस्टम तो थोप दिया, पर सच बोलें तो डेमोक्रेटिक सिस्टम जो है एक डाइवर्स सिविलाइजेशन वाले देश के लिए ठीक नहीं होता है। चाइना के लिए डेमोक्रेटिक सिस्टम ठीक नहीं है, भारत के लिए भी जो है पूरी तरह ठीक नहीं है। यहाँ पे भी बहुत सारे पंथ के, धर्म के लोग रहते हैं, तो यहाँ प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसीलिए ज़रूरी होता है कि स्ट्रॉन्ग लीडर जो है वो देश को चलाए, तभी देश आगे बढ़ता है। आप हमारे ही देश का, भारत का ही एग्जाम्पल ले लीजिए कि मनमोहन सिंह जब प्रधानमंत्री बने तब देश ग्यारहवीं सबसे बड़ी अर्थ अर्थव्यवस्था थी, जब वो गए तब भी ग्यारहवीं थी, और आज जो है मोदी के आठ साल हुए हैं, एक स्ट्रॉन्ग लीडर हैं, पूर्ण बहुमत वाली सरकार चल रही है, तो ग्यारह से पाँचवां पर जो है हम आ गए हैं आठ सालों में। तो स्ट्रॉन्ग लीडर होना बहुत ज़रूरी है जहाँ पर भी बहुत ज़्यादा पद के, धर्म के लोग रहते हैं, ये बहुत ज़रूरी चीज़ होती है। तो इनको एलिमिनेट करके इन्होंने क्या कर दिया, अमेरिका ने प्रॉब्लम Iraq की और ज़्यादा बढ़ा दी। तो यही रीज़न है कि अब ISIS और वो कुर्द लड़ाके और शिया लड़ाके ये सारे जो है वहाँ पे चलते रहते हैं, तो अब संभालना भी बड़ा मुश्किल हो रहा है। तो ये देश जो है जब तक geography ऐसी है शायद ही यहाँ पे शांति हो, खुशहाली हो, समृद्धि हो। तो इसके साथ जो है मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। वीडियो अच्छा लगा है तो comment करके बताइए और शेयर कीजिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से पड़ता है। फिर मिलेंगे, जय हिंद।